नमस्कार दोस्तों, जैसा कि Rrb ntpc ने Answer Key जारी कर दिया है, जिन लोगों ने नहीं देखा है सरकारी रिजल्ट पे जाके Rrb ntpc Answer Key को आप देख सकते हैं, वहां से पूरा रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर डाल के। अब दोस्तों यहां पर हमने काफ़ी लोगों के चेक किया, काफ़ी सारे स्टूडेंट के रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से चेक किया, तो यहाँ पर जो नंबरों की संख्या देखने को मिली है माइनस मार्किंग यानी कटने के बाद, जो प्रश्न गलत थे उनको हटाने के बाद 50 से 60 के बीच में नंबर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर 70 की अगर हम बात करते हैं 70 प्लस, तो ऐसे बहुत कम संख्या देखने को मिली है, लेकिन मैक्सिमम जो है 50 और 60 के बीच में है। बहुत सारे स्टूडेंट निराश हो रहे होंगे जिनका 50 और 60 के बीच में नंबर आ रहा है रा मार्क यानी गलत प्रश्नों को हटाने के बाद, ठीक है ना, 50-60 के बीच में आ रहा है, तो उन्हें लग रहा है कि हमारा होगा कि नहीं होगा। तो दोस्तों बिल्कुल आप मत घबराइए, क्योंकि देखिए अभी असली खेल बाकी है, अभी तो कुछ भी नहीं हुआ है। असली खेल होता है नॉर्मलाइजेशन, ठीक है ना। जब दोस्तों नॉर्मलाइजेशन होगा ना तब देखिएगा इसका खेल होगा, क्योंकि देखिए कहीं कहीं शिफ्ट में पेपर बहुत ही आसान आया था, कहीं कहीं बहुत ही मॉडरेट आया था, तो इसको भी ध्यान में रखा जाएगा। ऐसा नहीं है आपके साथ गलत नहीं होगा। अभी आप उम्मीद बिल्कुल मत हारिए कि जिनके 50, 55 और 56, 57, 58 इस तरीके से नंबर आ रहे हैं, तो उन्हें लग रहा है कि 60 प्लस होते तो हमारा हो जाता, सेफ स्कोर होता है ना। तो आप अभी भी सेफ स्कोर के अंदर हैं, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन अच्छे अच्छे लोगों को बाहर कर देता है। इसका भी खेल बाकी है, आप निश्चिंत रहिए। इस वीडियो पे यही बताना है कि इसकी जो मेरिट है, इसका जो Cutoff है, ठीक है ना, हो सकता है 50-60 वालों का नंबर जिनका टफ शिफ्ट में पेपर है या मॉडरेट शिफ्ट में था तो उनको नंबर ज़्यादा मिलेगा, इसका ऐसा अनुमान है। तो अभी आप वेट कर लीजिए, नॉर्मलाइजेशन का जब रिजल्ट आने दीजिए फाइनल, तो उस पर आपको इसका ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। और दोस्तों जिन्होंने नहीं चेक किया चेक कर लीजिए, जैसा भी है आपके जितने भी नंबर्स हैं आप कमेंट करके बता सकते हैं। जो भी नंबर्स आपके मिले हैं जितने सही हैं आप कमेंट करके बताइए, उसके बाद हमें एनालिसिस करने में और आसानी रहेगी। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।